नमस्कार दोस्तों, gharelu khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से हम बताएंगे कि जीवित्पुत्रिका व्रत वर्ष 2019 में कब मनाई जाएगी, कब है, इसकी तिथि क्या है, जीवित्पुत्रिका व्रत करने की विधि क्या है, जीवित्पुत्रिका व्रत में क्या खाया जाता है, क्या नहीं खाया जाता है, कितने दिनों का यह पर्व होता है, किन किस क्षेत्रों में ज़्यादातर यह पर्व फेमस है, किन क्षेत्रों के लोग जीवित्पुत्रिका का व्रत बहुत ही ज़रूरी ज़रूरी करते हैं। दोस्तों ये संपूर्ण जानकारी मैं इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करेंगे। आश्विन माह के कृष्ण पक्ष की सप्तमी से नवमी तिथि तक मनाए जाने वाले त्यौहार को जिउतिया या जीवित्पुत्रिका व्रत कहा जाता है। इसे कुछ क्षेत्रीय स्थानों में जिउतिया के नाम से भी जाना जाता है। अपने संतान की लंबी आयु और मंगल कामना के लिए यह व्रत रखा जाता है। यह व्रत बिल्कुल निर्जला रहकर किया जाता है, इसलिए इसे निर्जला ही किया जाना चाहिए। यह देश के पूर्वी और उत्तरी राज्यों में ज़्यादातर मनाया जाता है। बिहार और यूपी में इसे बड़े स्तर पर मनाया जाता है। दोस्तों वर्ष 2019 में जीवित्पुत्रिका व्रत 22 सितंबर दिन रविवार को मनाई जाएगी। 21 सितंबर को नहाए खाए होगा और 23 सितंबर को पारण होगा। जीवित्पुत्रिका व्रत का पूजा प्रदोष काल में किया जाता है। तो अष्टमी तिथि का प्रारंभ 21 सितंबर दिन शनिवार को रात आठ बज के बीस मिनट पर प्रारंभ हो जाएगी और अष्टमी तिथि का समापन 22 सितंबर दिन रविवार को सात बज के पचास पचास मिनट पे समाप्त हो जाएगी। तो 22 सितंबर दिन रविवार जो खर जितिया है, निर्जला व्रत महिलाएं रखेगी, वो प्रदोष काल में संध्या समय में वो जीमूतवाहन की पूजा करेगी। जितिया व्रत के एक दिन पहले से ही व्रत के नियम शुरू हो जाते हैं। व्रत से एक दिन पहले यानी सप्तमी के दिन नहाए खाए का नियम होता है। बिल्कुल छठ की तरह जितिया में नहाए खाए होता है। इस दिन महिलाएं सुबह सुबह उठकर गंगा अथवा नदी में स्नान करती है और भगवान और अपने इष्ट देव की पूजा करती है। नहाए खाए के दिन सिर्फ एक बार भी भोजन करना होता है। इस दिन सात्विक भोजन किया जाता है। बिहार में शाम को पकवान बनाया जाता है और रात को सतपुतिया या झिंगनी की सब्जी जरूर खाई जाती है। सतपुतिया या झिंगनी बहुत लोग नहीं जानते होंगे, तो सतपुतिया या झिंगनी तुरई का छोटा रूप होता है। तुरई तो सब लोग जानते हैं, उसी को नॉर्थ इंडिया में कुछ स्थानों पर नहाए खाए के दिन मछली खाने की परंपरा है। ऐसी मान्यता है कि मछली खाकर जितिया व्रत करना शुभ होता है। नहाए खाए की रात को छत पर जाकर चारों दिशाओं में कुछ खाना रख दिया जाता है। ऐसी मान्यता है कि यह खाना चील व सियारिन के लिए रखा जाता है। व्रत के दूसरे दिन खुर जितिया कहा जाता है। इस दिन महिलाएं निर्जला व्रत रखती है और अगले दिन पारन तक कुछ भी अर्थात जल तक भी ग्रहण नहीं करती।
व्रत के तीसरे और आखिरी दिन पारण किया जाता है। जितिया के पारण के नियम भी अलग अलग जगहों पर अलग अलग हैं। कुछ क्षेत्रों में इस दिन नोनी का साग, मड़ुआ की रोटी जिसे रागी का आटा भी बोलते हैं, खाया जाता है। जितिया के दिन महिलाएं स्नान कर स्वच्छ वस्त्र धारण करती है और जीमूत वाहन की पूजा करती है। पूजा के लिए जीमूत वाहन की कूसा से निर्मित प्रतिमा को धूप, दीप, चावल, पुष्प आदि अर्पित की जाती है। मिट्टी तथा गाय के गोबर से चील व सियारिन को भी की भी मूर्ति बनाई जाती है। फिर इनके माथ पर लाल सिंदूर का टीका लगाया जाता है। पूजा समाप्त होने के बाद जीवित्पुत्रिका व्रत की कथा सुनी जाती है। पारण के बाद पंडित या किसी जरूरतमंद को दान दक्षिणा दिया जाता है। तो दोस्तों, आज की जानकारी आपको कैसी लगी? वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। Thanks.